नमस्कारम, मैं Nityanandam Shree Ayurveda की पाठशाला में आज चर्चा करूंगा जम्भाइयाँ आना, उबासियाँ आना या yawning जिसको आप बोलते हैं, उसका कारण और निवारण ayurveda के ढंग से क्या कहता है ayurveda इसके ऊपर। हालांकि मॉडर्न मेडिकल साइंस कहती है इसका रीज़न नहीं पता कि क्यों आती हैं ये जम्भाइयाँ, लेकिन ayurveda में माधव निदान ग्रंथ में लिखा है साफ साफ कि जृंभात्यर्थे समीरणात्, यानी जो जम्भाइयाँ आती हैं उसका अर्थ है, उसका रीज़न है कि आपकी बॉडी में समीरणात् यानी समीर vayu को बोलते हैं, उसका पर्यायवाची है। तो समीरनाथ यानी इसमें vayu ज़्यादा बढ़ रही है बॉडी में, इसलिए ये जम्भाइयाँ आती हैं। ये माधव निदान ग्रंथ के ज्वर निदान नाम के चैप्टर में श्लोक नंबर सात में ही ये आता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि कहीं ना कहीं हमारे शरीर में vayu का स्तर जब बढ़ता है और vayu ऊपर की तरफ उठती है जब, तो इस तरह से जम्भाइयाँ आती हैं। इसका रीज़न तो vayu ही हो गया, लेकिन सबको vayu रहती है, सबको जम्भाइयाँ क्यों नहीं आती? तो उसका कारण ये है कि जब हम बहुत ज़्यादा लो ऑक्सीजन डाइट लेते हैं, लो ऑक्सीजन डाइट से मेरा मतलब है जैसे कि लोग डिब्बा बंद खाने ज़्यादा खाना और पैक्ड फूड ज़्यादा खाना, इसमें ऑक्सीजन बहुत लो होती है। एक रिच ऑक्सीजन फूड होता है जो पेड़ों का, पौधों का, फल सब्जियां, फ्रेश चीज़ें आप खाते हैं। एक जो पैकेट में बंद है और आपको आदत है प्रिजर्वेटिव वाला ये सब खाने की, तो ऐसे में आपकी बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है। दूसरा, जब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं या बहुत ज़्यादा दिमाग जिनका यूज़ होता है व्यर्थ में, तो उन लोगों के ब्रेन में ऑक्सीजन का लेवल घट जाता है, तो वहाँ पे उनको ये जम्भाइयाँ आ सकती हैं और स्ट्रेस बढ़ जाता है। ऐसे में ये दो रीज़न मेन है। इसके अलावा कई लोग एंटी डिप्रेसेंट लेते हैं। एंटी डिप्रेसेंट से मेरा मतलब है डिप्रेशन को कम करने के लिए एलोपैथिक मेडिसिन्स। वो खुद कहते हैं एलोपैथ के लोग कि इससे जो है जम्भाइयाँ आने की जो समस्या हो सकती है। और ये सारी चीज़ें मिल कर के भी ट्रिगर तो vayu को ही करती हैं। कहने का मतलब ये श्लोक हमेशा सही रहेगा, इसको आप बदल नहीं सकते, ये फैक्ट है। और इससे ये सब चीज़ों से ये चीज़ हो सकती है, ये उसके अलावा भी हो सकती है। और इसके अलावा टेम्परेचर इम्बैलेंस हो जाता है बॉडी में कई कई बार, जैसे कि गर्मी बॉडी में बढ़ना ज़्यादा और उसको बैलेंस करने के लिए बॉडी फिर जम्भाइयाँ लेती है ज़्यादातर। टेम्परेचर का जो फ्लक्चुएशन होता है ऊपर नीचे, इसको बैलेंस करने के लिए। तो ऐसे में बॉडी में पसीना आना, बॉडी की पूरी वर्जिश होना, बॉडी के इनर कोर तक ऑक्सीजन का पहुंचना, ये बहुत ज़रूरी होता है। कुछ लोग अंदर ही रहते हैं ज़्यादा, उनका फ्रेश एयर में सामना हो ही नहीं पाता, तो ऐसे में उनको फिर ये जम्भाइयाँ आने लग जाती हैं, आलस सताने लग जाता है। जब आप बंद कमरों में बैठते हैं काफ़ी देर हो जाती है, तो उसके बाद ये चीज़ें फिर आलस की फॉर्म में आपको आने लग जाती हैं। ये तो बात हो गई, चर्चा हो गई इसका जो रीज़न है। अब बात कर लेते हैं कि इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है। देखिए, ट्रीटमेंट करने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि इसका ट्रीटमेंट वात दोष को शमन करना ही है। वात दोष यानी वायु का दोष, तो वात दोष बढ़ने से ही हुआ है और वात दोष का शमन करना पड़ेगा, चाहे रीज़न कोई भी हो। रीज़न कोई भी होगा तो उस रीज़न को तो अगर अवॉइड कर सकते हो तो करो, क्योंकि अगर आप कोई एंटी डिप्रेसेंट ले रहे हैं या कुछ और ऐसी चीज़ कर रहे हैं जिसकी वजह से ये हो रही हैं, स्ट्रेस ज़्यादा ले रहे हैं, तो अंदर ज़्यादा रहते हैं, फ्रेश एयर में जाते नहीं हैं, तो उसको तो निपटाना ही पड़ेगा साथ में। लेकिन आप साथ साथ यदि जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ वो कर लेंगे तो शायद ये आपके लिए इजी हो जाएगा इसको दूर करना। तो क्या करना है आपने समझ लीजिए ज़रा। सबसे पहले आपने वात दोष को शमन करने के लिए मेरा एक वीडियो देखा होगा जिसका नाम है पंचक्रिया। पंचक्रिया दरअसल पांच चीज़ें हैं इसमें जो कि वात का शमन करती हैं। अब Panchkarma सुना होगा आपने, Panchkarma सारे लोग तो करा नहीं सकते ना, तो वो बहुत महंगा भी है और चिकित्सक के पास जाना पड़ता है, और वो बड़ी बीमारी हो तो करवाने की ज़रूरत है। ऐसे छोटी छोटी चीज़ों के लिए आदमी क्या Panchkarma करवाए। तो पंचक्रिया आप घर में कर सकते हैं। पंचक्रिया क्या होती है? पंचक्रिया से मेरा भाव है कि एक तो पहले आप नस्य लें। नस्य का मतलब होता है गाय का घी या बादाम रोगन या कद्दू का रोगन, कोई भी ऐसी ऑयली चीज़, स्निग्ध चीज़, वो आप नाक के द्वारा इनहेल करें, दो दो चार चार बूंद वो सुबह योग करने से पहले। तो ये आपके नोस्ट्रल के एरिया को लुब्रिकेट रखेगा। तो जहाँ जहाँ लुब्रिकेशन या जहाँ जहाँ तरावट ऑयल पहुँचता है वहाँ वहाँ वायु कम हो जाती है। सबसे पहला स्टेप तो ये हो गया पंचक्रिया में। दूसरे नंबर पर आप उसमें क्या करेंगे, आप करेंगे गणेश क्रिया। गणेश क्रिया से मेरा मतलब है आ, नहाने के बाद मल द्वार में या शौच के बाद मल द्वार में थोड़ा सरसों का तेल, थोड़ा या तिल का तेल आदि से मल द्वार को एनस में आपने लगा देना है, जिससे कि वहाँ पे भी स्निग्धता मिलेगी। इससे फिर वायु कम बनेगी शरीर में। और इसी तरह नाभि में भी, नाभि नेवल को बोलते हैं, तो उसमें आपने नहाने के बाद लगा लेना है तेल। दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरे नंबर पर आपने जो करना है वो है गंडुश। गंडुश को आजकल की भाषा में ऑयल पुलिंग भी बोल देते हैं और इसको कवल ग्रह भी बोल देते हैं ayurveda में। थोड़ा फ़र्क है, लेकिन मैं बता दूं, मुंह में जितना हो सके दो चार चम्मच तेल, जितना आपका सामर्थ्य है, सरसों का तेल कभी कभार, ज़्यादातर नारियल या तिल का तेल आप मुंह में डाल लीजिए और थोड़ी देर मुंह में रखिए। और अगर आप का फेस आप चाहते हैं कि चेहरे की चमक भी बढ़ जाए, झुर्रियाँ कम हो जाएं, तो थोड़ा और पानी उसमें ऐड करके मुंह को पूरा भर लीजिए, फिर फुला लीजिए कि उसमें हवा की भी जगह ना रहे। तब तो और भी ज़्यादा चेहरा फूलने से वो चेहरा भी चमक उठेगा, उसमें जो झुर्रियाँ कम पड़ जाएंगी। तो ये कवल ग्रह है जो मैं आपको बता रहा हूँ, चम्मच डाल तेल डालना दो चार, और अगर पूरा मुंह को भर दिया तो फिर गंडुश हो जाएगा। तो यहाँ ये दोनों में से कोई एक चीज़ कर लेते हैं। तो ये तीसरा स्टेप हो गया आपका, ये पंचक्रिया का। और चौथा स्टेप है, आ, आपने इसके अलावा शाम के समय या रात्रि को अंतःस्नेहन करना है। अंतःस्नेहन किसको बोलते हैं कि कोई स्निग्ध चीज़ आपने सेवन कर लेनी है, और उसका तरीका ये है कि आप दूध में गाय का घी डाल करके ले लें, देसी घी जिसको आप कहते हैं। गाय का घी मिल जाए तो ठीक, नहीं तो देसी घी, वो भी ना मिले तो बादाम रोगन, कोई भी ऐसी ऑयली चीज़ जो स्निग्ध हो, कच्ची इस तरह से मेडिकेटेड सी, तो वो आपने ले लेनी है। ये चौथा स्टेप हो गया कि आपको ये चारों तरफ से बॉडी जब ऑयली होने शुरू हो जाएगी तो आप की अंदर जो वायु है वो कम हो जाएगा। पांचवा और आखिरी स्टेप जो है इस पंचक्रिया का, वो है मालिश। मालिश यदि आप रोज़ाना कर पाएँ तो बहुत अच्छा, नहीं कर पाएँ तो एक दिन सिर की कर लें, एक दिन शरीर की कर लें, एक दिन सिर की कर लें, एक दिन शरीर की कर लें। और अगर ऐसा भी ना कर पाएँ तो एक दिन सिर की कर लिया, एक दिन छोड़ के फिर एक दिन शरीर की, एक दिन छोड़ के फिर सिर की। इस तरह से आप ऑन एंड ऑफ भी अगर अपने बॉडी को मसाज देते रहेंगे, हालांकि आजकल मालिश का ट्रेंड बड़ा कम हो रहा है, तो कहते हैं छी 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 ये गंदी चीज़ है, पर ऐसा नहीं है, इससे वात रोगों का शमन होता है। पांचों चीज़ें मिल करके पंचक्रिया आपके वात को कम कर देगी और आप बॉडी में आपके जो जम्भाइयाँ आ रही हैं या उसके अलावा भी कोई भी अगर वात की कोई समस्या है तो वो ठीक हो जाएगी। दरअसल मैं आपको बता दूं, वात की समस्या से सबको जम्भाई थोड़ी आती है। या आप कह सकते हैं कि मेरे को तो कोई गैस नहीं बनती, आप वात वात कर रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं होता गैस आपको बनेगी तो आपको डकार आएंगे या पेट में गुड़गुड़ होगी। ये वायु किसी किसी अंग पे प्रकोप कर देती है या अपना असर दिखा देती है। तो जब वायु ऊपर की तरफ उठती है तो फिर इस तरह से जम्भाइयाँ आती हैं, क्योंकि हमारे शरीर में एक पांच प्रकार के प्राण हैं।
और मैंने इस पे चर्चा भी की हुई है कई एक बार। और इसी तरह पांच उपप्राण भी हैं। उपप्राण उसके हेल्पर होते हैं। जगह जिस बॉडी के ऑर्गन में जो प्राण है जाएगा वो उस तरह का ही काम करेगा। जैसे इलेक्ट्रिसिटी का बोर्ड देखें तो उसमें तो बिजली है, लेकिन उसका स्विच दबाने से कहीं पंखा चलता है, कहीं लाइट चलती है। इलेक्ट्रिसिटी तो एक ही है। इसी तरह प्राण तो एक ही है, लेकिन जिस बॉडी के ऑर्गन में होगा उसका वही नाम और वही फंक्शन होगा। ठीक इसी तरह पांच उपप्राणों में एक उपप्राण है जिसका नाम है क्रिंकल। क्रिंकल नाम का जो उपप्राण है इसका फंक्शन है जम्भाई लेना। तो ये कहाँ पे होता है? ये आपके वोकल एरिया में, ये आपके ऊपर के एरिया में, सिर वाले एरिया में होता है। तो यहाँ पे फिर जब जम्भाइयाँ ज़्यादा आए इसका मतलब ये वाला उपप्राण इम्बैलेंस हो गया है। तो यहाँ पे फिर क्या करना होता है, मैंने आपको जैसे पंच क्रिया बताई वो आप करेंगे पांच चीज़ें, और साथ साथ आप लो ऑक्सीजनेटेड डाइट को रिप्लेस करके हाई ऑक्सीजन वाली डाइट ले लें, यानी डिब्बा बंद चीज़ें जो बंद करके आप फ्रेश वाली चीज़ों पे आ जाएं। और इसी तरह आप जो रिच ऑक्सीजन वाले एरिया में या रिच ऑक्सीजन के वातावरण में रहें, नहीं रह पाएँ तो आप दिन में एक बार रूटीन बनाएं कि मैं थोड़ी देर के लिए सैर पे जाऊंगा, ताज़ी हवा लूँगा। और जो लोग सुबह होने पर भी सोए रहते हैं या ज़्यादा देर बंद कमरों में काम करना, ये मजबूरी कह लो उनकी, तो उनकी ऑक्सीजन बॉडी की कम हो जाती है, तो ये बॉडी में इंक्रीज़ करिए। इसके अलावा आप जल नेति, जल नेति से मेरा भाव है नासिका से जल को एक लोटे के तहत हम डालते हैं तो उससे नासिका की सफाई भी होती है, लेकिन इससे जो क्रिंकल नाम का प्राण बिगड़ता है, ये सब चीज़ों से ये बैलेंस होने लग जाता है। इसी तरह से आप अंत में प्राणायाम, प्राणायाम को तो आप अपनी लाइफ का हिस्सा बना लें, यानी कि अगर आप रोज़ाना आधा घंटा भी प्राणायाम करें तो मेरा ऐसा मानना है कि ये वात जो बढ़ते हैं, बिगड़ते हैं, पंच प्राण, पांच प्राण, ये बिगड़ेंगे ही नहीं और आप अपने आप में एनर्जेटिक और अच्छा फील करेंगे। कई कई बार लोगों ने मुझे पूछा कि जम्भाई एक दूसरे को देख करके क्यों आ जाती है? क्योंकि देख करके इसलिए आ जाती है, हमारे अंदर की ये एक है तो इनवॉलेंट्री एक्टिविटी, लेकिन जब हम किसी को देखते हैं तो हमारे भी अंदर से एक अर्ज पैदा होती है कि vayu अंदर इकट्ठी है, मैं भी निकाल दूँ। और दूसरा कारण ये है कि जब हम जम्भाई लेते हैं तो उसमें होता क्या है कि आपके अंदर का बॉडी का जो जब ब्रीदिंग का पैटर्न है, सांसों की जो रिदम है वो बिगड़ती है जब, तो उसको बैलेंस करने के लिए आपकी बॉडी जम्भाई लेती है। यानी अगर सांस बहुत जल्दी एकदम से आपके अंदर सांस चली जाए ज़्यादा और आप की नॉस्ट्रल प्रिपेयर्ड नहीं है तो वो सांस आपकी फिर बाहर नासिका से आने की बजाय मुंह से बाहर आपको छोड़नी पड़ती है। ये तब होता है जब आपका ध्यान कहीं और होता है, आप कहीं और होते हैं। तो ऐसा ये सारा रीज़निंग थी और इसका ये Treatment था। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई थी जो लोग बहुत डीपली समझना चाहते हैं हर चीज़ को, उनको मदद मिल जाए और साथ ही साथ हम अपना साइंटिफिक ayurveda जो है ये घर घर पहुँचाएँ और लोगों की नॉलेज बढ़े। तो इसमें कोई ऐसी चीज़ तो है ही नहीं कि जो करने से कोई नुकसान होगा या बड़ी मैंने कुछ ऐसी बताई हो जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ऐसा कुछ नहीं है। हर चीज़ छोटी छोटी बेसिक थी, आप इसको करिए और आपको फिर बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और जब आप मुझे बाद में नीचे कमेंट्स में बताएंगे भाई मेरे को तो बहुत फ़ायदा हुआ, तो मुझे भी खुशी होगी, आप लोगों को भी एक दूसरे को मोटिवेशन मिलेगा। इसी तरह हमारा ayurveda बढ़ेगा। आप सब लोगों ने मुझे सुना, उसके लिए धन्यवाद। ऐसे ही सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मैं भी आपके साथ फिर आऊँगा इसी तरह एक नया लेसन लेकर के। आप बताइए मुझे किस टॉपिक पे आप लेसन नया लेना चाहेंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।